अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। हम आज बनाने वाले हैं Chicken bread. Chicken bread बनाने के लिए मैंने मैदा ले लिया है, दो कप मैदा लिया है मैंने। वन टीस्पून इसमें एक्टिव ईस्ट डाल देंगे। एक्टिव ईस्ट लीजिए, वो जल्दी उससे डो हमारा राइज़ हो जाता है। तो वन टीस्पून इसमें ईस्ट चला गया। ये मैंने हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लिया है और वन टीस्पून शुगर ली है, इसको भी डाल देंगे इसमें। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेंगे ताकि ईस्ट, सॉल्ट और शुगर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए आपस में। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे गूंद के। थोड़ा ऑयल यूज़ करते हुए हम इसको गूंद लेंगे। टू टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे इसमें और सॉफ्ट गूंद लेंगे इसको। तो ये देखिए डो हमारा गूंद कर रेडी हो चुका है। थोड़ा ऑयल लगा देंगे हम इस पर। इसको हम कवर कर देंगे लीड से और एक से दो घंटों के लिए राइस होने रख देंगे। तो डो हमारा जब तक राइस हो रहा है तब तक हम फीलिंग बनाकर रेडी कर लेते हैं। मैंने ये वन टीस्पून ऑयल डाला है पैन में और वन टेबल स्पून मैं इसमें बटर डाल रही हूँ। आप चाहें तो पूरा ऑयल में बना लें या फिर आप चाहें तो पूरा बटर में इसको बना सकते हैं। चॉप गार्लिक डाल देंगे वन टीस्पून या छः से सात आप गार्लिक क्लोव्स को चॉप कर लीजिए। हल्का सा सौटे करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है मैंने, इसको बारीक चॉप कर लिया है। इसको भी हमें बस हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है।
कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं मैंने, रेड और येलो बेल पेपर लिया है, उनको बारीक चॉप कर लिया है। ये दोनों मिलाकर हाफ़ कप है हमारी वेजिटेबल। आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद है आप वो डाल सकते हैं। और ये हाफ़ कप मैंने बॉईल किए हुए कॉर्न डाले हैं। इनको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे और लीड से कवर करके दो मिनट तक पकाएँगे ताकि वेजिटेबल्स सॉफ्ट हो जाए थोड़ी सी। तो ये देखिए वेजिटेबल्स हमारी सॉफ्ट हो गई है, बिल्कुल गलाना नहीं है, बस हल्की सी सॉफ्ट कर लेना है। अब इसमें हम मसाले डाल देंगे। वन टीस्पून मैंने वाइट पेपर पाउडर लिया है। अगर आपके पास वाइट पेपर नहीं है तो ब्लैक पेपर डालें, हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स अवॉइड कर ले। One teaspoon oregano, one teaspoon salt और एक मैंने चिकन क्यूब लिया है। सॉल्ट हम इसमें बाद में ऐड करेंगे क्योंकि चिकन क्यूब में भी सॉल्ट होता है। तो पहले हम सारे मसालों को ऐड कर लेंगे, बाद में टेस्ट करके फिर हम सॉल्ट को डाल देंगे। ये मैंने बॉईल की हुई चिकन ली है 200 ग्राम्स चिकन है ये। इनको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है, श्रेड नहीं किया है क्योंकि Chicken bread में इसी तरह की चिकन अच्छी लगती है। अगर आप श्रेड करके लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इनको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, आपस में भून लेंगे मसालों को। तो इसको हमने भून लिया है वेजिटेबल्स के साथ चिकन को। अब इसमें टू एंड हाफ़ टीस्पून मैं मैदा डालूँगी और मैदे को हमें अच्छी तरह से भून लेना है, फ्लेम को लो रखना है ताकि उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। जब मैदा अच्छी तरह से भून जाए तो एक कप हम इसमें दूध डाल देंगे और जो सॉल्ट हमने बचा कर रखा था वो भी डाल देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ये क्रीमी टेक्सचर में आ चुका है, ये रेडी है फीलिंग। इसको ठंडा कर लेंगे हम। तो डो को हमारे राइज़ होते हुए एक घंटा हो चुका है और बहुत ही अच्छी तरह से राइज़ हो चुका है हमारा डो। देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरह से ये अपनी क्वांटिटी से डबल हो गया है। मैदा डस्ट करेंगे।
और इसको हमें रोल कर लेना है। इसको हम लंबा रोल करेंगे, गोल नहीं बेलना है हमें, थोड़ा लंबा बेलेंगे हम इसको। और उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो ये देखिए इतना मोटा रखा है मैंने और इस तरह से इसको लंबा बेल लिया है। अब जो हमने चिकन की फीलिंग को बनाकर रखे थे वो ठंडी हो चुकी है, उसको पूरी तरह से आपको ठंडा कर लेना है, गरम में आपको फील नहीं करना है। तो ये चिकन की फीलिंग को सेंटर में डाल देंगे, किनारियों को छोड़ देंगे। और ये मैंने नाइफ़ ले लिया है, आप चाहे तो पिज़्ज़ा कटर भी ले सकते हैं। इससे हमें इस तरह से कट लगा लेने हैं इसमें। तो एक साइड पे मैंने इस तरह से कट लगा लिए हैं, अब दूसरी साइड पर भी इसी तरह से कट लगा लेंगे। बिल्कुल सामने कट लगाना है हमें। जो हमने इस साइड कट लगाया है उसके बिल्कुल सामने कट लगाइए। तो कट हमने लगा लिया है, अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। इन दोनों को आपस में चिपका देना है हमें, एक के ऊपर एक रख के फोल्ड कर देना है और हल्के हाथों से प्रेस करना है, ज़्यादा दबाना नहीं है वरना फीलिंग बाहर निकल सकती है। ये देखिए एक के ऊपर एक डालते हुए इसको हाथों से, हल्के हाथों से प्रेस कर लीजिए। बहुत ही इजी मेथड है इसको बनाना, बिल्कुल भी कोई हार्ड नहीं है इसमें, आसान तरीका है। इसी तरीके से आप बनाइएगा और ये खाने में इतने मज़े के होते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इसको टी टाइम पर बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। Evening snacks के टाइम पर आप इसको खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है, या फिर आप डिनर में भी इसको खा सकते हैं बनाकर। तो ये देखिए हमने बना लिया है, फोल्ड कर लिया है अच्छी तरह से। ये मैंने बेकिंग ट्रे ली है, इसको फॉइल पेपर से मैंने कवर कर दिया है। अगर आप कवर करना चाहें तो करें, वरना एज़ it is भी आप इसको रख के बेक कर सकते हैं। तो मैं इस पर मिल्क वॉश कर रही हूँ, आप चाहें तो एग वॉश भी कर सकते हैं। अगर आपको एग की स्मेल पसंद नहीं है तो आप मिल्क वॉश कर लीजिए मेरी तरह।
इस पर मैं तिल डाल रही हूँ, सफ़ेद तिल। अगर आप काली तिल लेना चाहें तो ले, वरना ना डालना चाहे तो ना डालें। तो इसको हम अवन में बेक कर लेंगे 200 टेम्परेचर पर। इसको 25 टू 30 मिनट्स के लिए बेक कर ले। तो ये देखिए Chicken bread हमारी बन के रेडी है। तो गरम गरम में ही इस पर आप बटर लगा दीजिए। बटर लगाने से इसमें अच्छी तरह से शाइन आ जाएगी और बहुत अच्छा लगेगा ये दिखने में भी। तो ये देखिए Chicken bread हमारी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बैक साइड से भी अच्छी तरह से ये बेक हो चुकी है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।